Hi friends, very good morning to all of you guys. कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद कर रहा हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे, मजे में होंगे, पढ़ाई लिखाई भी आपकी लगातार चल रही होगी। चलिए, रोजाना हम लोग सुबह आठ बजे बात करते हैं अपने इस Unacademy UPSC के यूट्यूब चैनल पे Current Affairs में। आज भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। पीटी के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, उन सारे टॉपिक्स को लेकर भी हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। वैसे आज ज़्यादा जो टॉपिक है डिस्कशन है वो प्रीलिम्स ओरिएंटेड ज़्यादा है। आइए एक एक करके सारे टॉपिक को हम लोग देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा कि सभी लोग क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। जितने भी लोग हैं please do like and share it maximum. और एक बार मुझे प्लीज बता दीजिए everything is going fine, everything is going good, सारी चीजें ठीक चल रही हैं, एक बार मुझे प्लीज बता दें, ठीक है? आज ऐसा सो it's ये आपको प्लस बैचेस कल से शुरू हुई हैं, गवर्नेंस की क्लासेस हैं जो आप चल रही हैं, ये आप देख पा रहे होंगे। इसके अलावा it's a brief introduction about me, छोटी सी जानकारी मेरे बारे में है। एंड ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, इसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, पॉलिटी गुरु, बल्कि ज्वाइन कर लीजिएगा, सारे लेटेस्ट updates आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। पॉलिटी गुरु का जो टेलीग्राम ग्रुप है इसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। गवर्नेंस के ये टॉपिक है, इसे आप लोग जो लोग भी ज्वाइन कर रहे हैं उनके पास ये अवेलेबल होगा। इसके अलावा क्या है कि आप अगर Unacademy का सब्सक्रिप्शन है जो कल से शुरू हुआ है तो आपके पास ये सारी चीजें मिलती हैं, books, personal mentoring, extended subscription on combo plan 35%, 80 test every year for every students. ये आप जान लीजिए, ये सारी चीजें अवेलेबल हैं आपके पास, ठीक है। कंप्लीट बैच होगा, प्रीलिम्स और मेंस का दोनों का बैच होगा आपके पास अवेलेबल, तो आप ये कर सकते हैं। ये बोथ आपके पास 20 बुक का सेट होगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में अवेलेबल है, ठीक है। एंड uh, ये क्लास के updates हैं, ये सारी चीजें आप लोग देख लें। एंड आपको इंडिया के one of the best educator के साथ पढ़ने का मौका मिलेगा। आज का कोटेशन है मोहम्मद अली का, don't count the days, make the days count. तो that is a very great words, so please mind it, ठीक है ना, सभी लोग इसको ध्यान में रखें। Don't count the days, make the days count, Mohammad Ali साहब का। चलिए आज हम लोग देखना शुरू करते हैं। सो, पहला देखिए एक जो यहाँ पे एक इंडेक्स है, वो पहला टॉपिक है, that is related to your index. India ranks among the top 10 in ITU's global cyber security index, ठीक है, index. So India ranks among top 10 in ITU's global cyber security index, ये हमारे पास है। कंटेक्स्ट क्या है कि देखिए अगर हम लोग बात करें एज पर द रैंकिंग, अगर हम बात करते हैं as per the ranking, India has moved up by 37 place. ये जो रैंकिंग अभी आई है आईटीयू की, इसमें अगर हम लोग बात करें जो कि ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स है, that is called GCI, ये टर्म याद रखें जीसीआई। आईटीयू का जो ग्लोबल सिक्योरिटी इंडेक्स है, इट देखेंगे इंडिया का जो परफॉर्मेंस है वो बढ़ा है और इंडिया ने छलांग लगाई है thirty seven thirty seven rank की, 37 places to rank as the 10th best country in the world in the global security index 2020 में। तो अगर हम लोग बात करें तो पूरी दुनिया में इस इंडेक्स के accordingly global cyber security index 2020 के अकॉर्डिंग इंडिया का जो रैंक है वो है दसवां, टेंथ, टेंथ रैंक है। Launch by International Telecommunication Union, that is called ITU. ये आईटीयू जो है ये International Telecommunication Union on June 29, 2021।
तो अभी हाल में ही आईटीयू के द्वारा, दैट इज कॉल्ड आईटीयू, इसने क्या किया है, अभी जीसीआई यानी कि ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स 2020 लॉन्च किया, जो रिलीज किया है 2020 का, अभी जस्ट आया है ये उनतीस, ट्वेंटी नाइन जून 2021 को। तो इसमें इंडिया की जो रैंकिंग है दैट इज 10। तो ये इतनी बातें आप याद रखेंगे कि जो जीसीआई है दैट इज ग्लोबल, ग्लोबल आपके पास साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स है 2020 का, उसमें जो है इंडिया का जो रैंक है that is called 10। So these are the three important points जो कि आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, these are the important points, ठीक है। अब आइए एनालिसिस करके देख लेते हैं कि क्या है। India has made it to the top 10 in global cyber security, cyber security index. So India has made it, India ने क्या किया है, India has made it to the top in 10, top 10 यानी 10 in the global cyber security index 2020 by ITU, moving 37 place, places to rank as the 10th best country in the world as a on key cyber security parameters. अब ये देखिए क्या है, अभी तक इंडिया का रैंक 47 हुआ करता था, जो भी मूव करके क्या थर्टी टेंथ आ गया है। उसके पीछे क्या रीजन क्या है, उसके पीछे रीजन क्या है कि इंडिया ने बहुत सारे साइबर सेफ्टी पैरामीटर्स को अडॉप्ट किया है, साइबर सेफ्टी पैरामीटर्स को अडॉप्ट किया है, ठीक है ना, साइबर सेफ्टी पैरामीटर्स को अडॉप्ट किया है, ठीक है। Affirmation by the United Nations body of India's efforts on cyber security comes just ahead of the sixth anniversary of Digital India on July 1st. अब ये जो अभी आया है, अभी हमारे पास आप जानते हैं कि हमारे पास एक आजकल एक मिशन चल रहा है कि पूरे पूरे इंडिया को डिजिटल बनाना है, ठीक है, डिजिटल बनाना है, और इंडिया इस दिशा में काफी आगे मूव भी कर चुका है। अभी देखेंगे जो कोविड काल रहा है तो इसमें भी हमारे पास जो आईसीटी जो सर्विसेज हैं वो काफी ज्यादा आगे हमारी बढ़ चुकी हैं। आईसीटी सर्विसेज यानी कि जो इंडिया है वो अपने जो भी आ, आ, जो डिजिटल इंडिया के प्रयास में वो काफी आगे मूव कर गया, ठीक है। तो साइबर सेफ्टी पैरामीटर्स भी काफी ज्यादा कुछ लिए गए हैं। तो इसको अगर हम लोग जज करते देखें तो जज करके देखें तो इंडिया का जो रैंक है वो टेंथ हो गया। The affirmation by the UN body of India's efforts on cyber security comes just ahead of the sixth anniversary, sixth anniversary of Digital India on 1 July. आज अगर हम लोग बात करें तो आज 1 जुलाई है और आज के दिन जो सिक्स एनिवर्सरी है डिजिटल इंडिया का वो सेलिब्रेट किया जा रहा है, ठीक है ना। यानी कि आज से 6 साल पहले ठीक इसी दिन डिजिटल इंडिया प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था। India is emerging as a global IT super power. Global IT super power में के रूप में इंडिया जो है इमर्ज करता जा रहा है ग्लोबल आईटी सुपर पावर के रूप में, asserting its digital sovereignty, digital sovereignty with firm measures, firm measures to safeguard data privacy and online rights of the citizen. अब ये देखिए इंडिया जो है एक ग्लोबल आईटी सुपर पावर के रूप में इमर्ज हो रहा है और अपने आप को एक डिजिटल सॉवरेन के रूप में with firm measures to safeguard data privacy and online rights of the citizens के ऊपर बात कर रहा है। अब आपको मैं बता दूं कि पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको डिजिटल सॉवरेनिटी के बारे में ध्यान रखना है। Digital sovereignty, what is this digital sovereignty, इसके बारे में ध्यान रखना है, डिजिटल सॉवरेनिटी। और डिजिटल सॉवरेनिटी को ही क्या करना है, मेंटेन करने के लिए इसने कई सेफ गार्ड मैकेनिज्म्स डेवलप किए हैं for his data, data protection को लेकर। तो safeguard data privacy and online, online rights of the citizens, ठीक है ना। इन सभी को जैसे आपने किसी कंट्री में देखा होगा तो कंट्री के अंदर क्या होती है कि कोई भी कंट्री जो सॉवरेन होती है, संप्रभु होती है, वो अपने नागरिकों की रक्षा करती है, ठीक है ना, नागरिकों की रक्षा करती है, अपनी बाउंड्री को प्रोटेक्ट करके रखती है, अपने एसेट्स को प्रोटेक्ट करके रखती है। इन द सेम वे, बस मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, इसी तरीके से डिजिटल सॉवरेनिटी इंडिया जो है इसमें क्या कर रहा है, अपने आप को एस्टैब्लिश कर चुका है as a digital sovereign state के रूप में, डिजिटल सॉवरेनिटी को मेंटेन कर रहा है। कैसे? तो जो भी डेटा है, जो डेटा का प्रोटेक्शन होता है ना, वो अपने कंट्री के जितने भी सिटीजन्स हैं उसको लेकर इंडिया काफी ज्यादा एक्टिव है, काफी ज्यादा मजबूती के साथ अपने मैकेनिज्म को उसने डेवलप किया है डिजिटल सॉवरेनिटी को लेकर। So there is a certain measures that has been taken to safeguard the data, data privacy, यानी डेटा की जो प्राइवेसी होती है उसको सुरक्षा के लिए आ, जो है इंडिया ने कई काफी इनिशिएटिव्स लिए हैं। दूसरा क्या है, ऑनलाइन राइट्स, जो ऑनलाइन राइट्स होते हैं किसी भी सिटीजन्स को, उसको भी इसने प्रोटेक्ट करने का काम किया है। सो ऑनलाइन राइट्स भी आपके यहाँ पर प्रोटेक्टेड है। So these are certain thing that are the parts of digital sovereignty, और इस डायरेक्शन में इंडिया काफी आगे मूव भी किया है, ठीक है। सो ये याद रखें what is digital sovereignty, और India is moving towards that. That is the new term for you people, जिसको आपको ध्यान में रखना है। कभी भी आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी में या कभी प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको डिजिटल सॉवरेनिटी के रूप में अगर कुछ भी बात अगर करनी है, then you could quote these points, these, these, these points, ठीक है। तो ये रैंक याद रख, ये याद रखिएगा। अब इस रैंकिंग में फर्दर हम लोग बात कर लें, ये तो हो गई बात जो है इंडिया के बारे में, जो इंडिया ने टेंथ रैंक क्या किया है, सिक्योर किया है, टेंथ रैंक सिक्योर किया है। अब देखते हैं कि इसमें टॉप किसने करा है, फर्स्ट सेकंड जो है थर्ड कौन आया है, इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लें। कभी भी ये सवाल भी आपके एग्जामिनेशन में बन सकता है और पूछा जा सकता है। तो एज यूजुअल जो अमेरिका है, यूएस है, उसने टॉप रैंक है, यानी कि रैंक वन है। रैंकिंग में अगर बात करें इस जीसीआई के अंतर्गत, ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स के अंदर, तो US is on the top, ठीक है ना, इज द फर्स्ट रैंक। इसके बाद देखेंगे कि followed by, followed by UK and Saudi Arabia, ठीक है ना, ये सेकंड पोजीशन पे, दोनों एक साथ हैं। कौन कौन? यूके एंड सऊदी अरेबिया। ये आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, ये याद रखिएगा। सऊदी अरेबिया और यूके दोनों क्या कर रहे हैं, अपना सेम प्लेस शेयर कर रहे हैं इस जीसीआई इंडेक्स के अंतर्गत, सेकंड पोजीशन, ठीक है ना, सेकंड पोजीशन। और जो एस्टोनिया है, Estonia that rank third in this index, ठीक है, एस्टोनिया, तो ये आपको याद रखना है। First US, second position UK and Saudi Arabia, दोनों क्या कर रहे हैं, सेम पोजीशन को अपना शेयर कर रहे हैं सेकंड रैंक पे। Estonia rank third in the index, ठीक है। और India has ranked, India has also secured fourth position, लेकिन not in the GCI index globally, बल्कि ये एशिया पैसिफिक रीजन में अगर हम लोग बात करें, इन एशिया पैसिफिक रीजन, तो इंडिया जो है, India Pacific, Indo Pacific region में ये फोर्थ पोजीशन सिक्योर करता है। और ओवरऑल अगर बात करें तो इट सिक्योर टेंथ पोजीशन। ओवरऑल बात करें तो ये टेंथ पोजीशन को सिक्योर करता है। ओवरऑल बात करें तो ये टेंथ पोजीशन को सिक्योर करता है, ठीक है ना। Underlining its commitment to cyber security. India has also secured the fourth position in the India, Asia Pacific region, underlining its commitment to cyber security. Cyber security, ठीक है, this is about the ranking.
अब देखिए क्या क्या पैरामीटर्स रखे गए, व्हाट आर द पैरामीटर्स जो कि हमें बात करना है। दरअसल क्या है कि ये जो असेसमेंट किया गया है जीसीआई का, ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स का, तो इसके लिए पाँच पैरामीटर्स रखे गए, फाइव पैरामीटर्स। फाइव पैरामीटर्स कौन कौन सा है तो आप देखेंगे इसमें साइबर सिक्योरिटी का including legal measures, legal measures, उसके बाद technical measures, organisational measures, capacity development and cooperation. So these are the five measures जिसमें cyber of cyber security including legal measures, technical measures, organizational measures, capacity development and cooperation. ठीक है, so these are the five measures that the five parameters जिसके ऊपर भी जीसीआई ने असेसमेंट किया है। Performance is the is then aggregated into an overall score, और फिर इन सभी को मिलाकर जितना भी परफॉर्मेंस है आपका, लीगल मेजर्स आपने क्या लिया है, टेक्निकल मेजर्स आपने क्या लिया है, just to maintain what cyber security, cyber security को लेकर के, ठीक है ना, जो आपके सिटीजन्स हैं उनके डेटा के प्राइवेसी को लेकर के, तो आपने क्या क्या लीगल मेजर्स लिए हैं, यानी क्या कानून बनाया कि अगर किसी का डेटा थेफ्ट हो जाए, प्रोटेक्शन हो जाए, एटसेट्रा। क्या टेक्निकल मेजर्स आप ले रहे हैं, क्या ऑर्गेनाइजेशनल मेजर्स क्या है आपके पास, जो है कैपेसिटी डेवलपमेंट कैसे कर रहे हैं, लाइक अवेयरनेस तरीके से करके सारी चीजों को, नेटवर्क को आपको ऑपरेट करना है, एटसेट्रा, कोऑपरेशन को लेकर। So these are the five measures जिसको हमने क्या किया, क्लब किया है, क्लब करके हम लोग क्या करते हैं, एग्रीगेट निकालते हैं, परफॉर्मेंस निकालते हैं ओवरऑल स्कोरिंग के लिए, ठीक है। So these are the five parameters on which जो है सो ये जीसीआई का असेसमेंट किया गया है, ठीक है। इंडिया का परफॉर्मेंस में देखें तो India GCI results for India substantial overall improvement, ठीक है, strengthening under all parameters of the cyber security domain. India scored 97.5 points from the possible maximum 100 points to make it to 10th position worldwide, 10th position in the worldwide in GCI 20. ये इतना इंडेक्स आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, 97.5 पॉइंट्स ये सब कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। पाँच पैरामीटर है वो याद रखने की जरूरत है। इंडिया का जो रैंक है वो टेंथ पोजीशन है जीसीआई 20 में, ठीक है, जो रिलीज अभी किया गया जून 2021 में किया गया है। India has worked relentlessly on all five pillars, और भारत ने भी क्या किया कि ये याद रखिएगा सेकंड पॉइंट, ये आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से आपको काफी ज्यादा हेल्प करने वाला है। तो India has worked relentlessly on all five pillars, जितने भी फाइव पिलर्स हैं उन सभी को लेकर इंडिया ने लगातार इसके ऊपर प्रयास किया है over the last few years, resulting in significant improvement in its ranking in global cyber security index, ठीक है। तो इंडिया ने ये जो पाँच पैरामीटर्स हैं, इन सारे पाँचों पैरामीटर्स पे उन्होंने काफी ज्यादा काम किया है। लीगल मेजर्स भी इसने लिए हैं, टेक्निकल मेजर्स भी लिए हैं, ऑर्गेनाइजेशनल जो मेजर्स है वो भी लिया है, कैपेसिटी डेवलपमेंट में भी काम किया है, एंड कॉपरेशन भी जो है वो क्या है विद इन और बियॉन्ड। विद इन का मतलब विद इन कंट्री और बियॉन्ड कंट्री, यानी कि मतलब है इंटरनेशनल कॉपरेशन भी उसने सीख करा है, ठीक है। तो there are significant improvement in its ranking in global cyber security index. India ने ऑल द फाइव जो पिलर्स हैं उन सभी के ऊपर उसने जब अपना जो है सो काम किया, दे वर्कड ऑन दैट, और उसके बाद उसने अपना जो है सो एक स्कोर अच्छा 97.5 का जो है पॉइंट्स का उसने सिक्योर करके टेंथ पोजीशन को हासिल करा है, ठीक है, right. So this was the one topic GCI. आप जानते हैं इंडेक्स एंड जो रिपोर्ट्स हैं, इंडाइसेस और reports, that is equally important for your examination. अक्सर यहाँ से एक दो सवाल आपको देखने को मिलता है, दो सवाल भी बहुत ज्यादा मैटर करता है इंडेक्स एंड, uh, जो है सो, uh, इंडाइसेस और रिपोर्ट्स है, ठीक है। तो you can go for that, ठीक है। अब आ जाइए, एक छोटा सा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, बहुत ज्यादा डिस्कशन की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा डिस्कशन की जरूरत नहीं है, हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे। सो व्हाट इज दिस?
अब आइए देखते हैं हम लोग क्या कि जो अभी चाइना है ना, चाइना, चाइना को अभी मलेरिया मुक्त कहा गया, मलेरिया मुक्त देश हुआ है, ठीक है ना। और पूरे एशिया क्षेत्र में ये दूसरा देश है, ठीक है ना, दूसरा क्षेत्र है जिसको कि मलेरिया मुक्त कहा गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने चाइना को अभी सर्टिफिकेट दिया है कि आप मलेरिया मुक्त हो गए हैं। इससे पहले एशिया का एकमात्र रास्ता, कैन यू गेस वो कौन सा स्टेट है? कैन यू गेस गाइस, कौन सा स्टेट है वो, कौन सा स्टेट है? कैन यू टेल मी कि इससे पहले कौन सा स्टेट है जो कि मलेरिया मुक्त हुआ है? एनीवन कैन टेल मी, कोई बता सकता है मुझे? मैं एक बार थोड़ा सा देख लूं आप लोग के ऑप्शंस रेस्पॉन्स की तरफ, आप मुझे बता सकते हैं कि कौन कंट्री है? ठीक है सर, दैट इज श्रीलंका, ठीक है ना, दैट वाज श्रीलंका इन 2016, ठीक है। So China has now maintained zero indigenous, indigenous malaria cases for four consecutive year, for fourth consecutive year, down from an estimated 30 million cases and 3 lakh, 3 lakh deaths per year in 1940s. अगर हम लोग 40s में बात करें, 1940 के दशक में, तो चाइना की स्थिति बड़ी खराब हुआ करती थी मलेरिया को लेकर, क्योंकि वहां पर लगभग 30 मिलियन केसेस आते थे मलेरिया इन्फेक्शन के और 3 लाख लोगों का डेथ होता था प्रत्येक वर्ष 1940s के एरा में, ठीक है, में होता था। Now China became the second country, China became the second country in Asia Pacific region. China जो है आपका एशिया पैसिफिक रीजन में, प्रशांत, एशिया प्रशांत महाक्षेत्र में, Asia, China become the second country in the Asia Pacific region to get the tag of officially certified malaria free after Sri Lanka in 2016. So Asia Pacific region में पूरे अगर हम लोग बात करें एशिया प्रशांत, एशिया, एशिया प्रशांत क्षेत्र में, तो श्रीलंका के बाद ये चाइना जो दूसरा कंट्री है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया फ्री सर्टिफिकेशन जारी किया है, किया है। इससे पहले श्रीलंका को 2016 में किया गया था, ठीक है। तो 5 वर्ष के बाद चाइना को 2021 में किया जा रहा है। पिछले 10 वर्षों में अगर हम लोग बात करें, पिछले 10 वर्षों में, पिछले 10 वर्षों में अगर हम लोग बात करें तो जो भी कंट्री एशिया पैसिफिक रीजन के हैं, countries in the Asia Pacific region have almost half the number of malaria, क्योंकि ये जो एशिया पैसिफिक रीजन है यहाँ पर मलेरिया के इंसिडेंसेस बहुत ज्यादा हुआ करते थे। तो एक काफी काफी एक वैश्विक प्रयास चला एशिया पैसिफिक रीजन में हम देखेंगे तो यहाँ पे एशिया पैसिफिक रीजन में हम देखते क्या है कि पिछले 10 वर्षों में जो मलेरिया के केसेस हैं, जो इंसिडेंसेस हैं, वो आधे हो गए हैं, हाफ्ड हो गया है। The number of malaria deaths and cases and have made significant gains towards eliminating disease by 2030। और ये सामूहिक प्रयास किया जा रहा है कि पूरे इस रीजन को, एशिया पैसिफिक क्षेत्र को 2030 तक हम क्या कर देंगे, मलेरिया मुक्त कर देंगे, मलेरिया मुक्त कर देंगे, ठीक है ना, मलेरिया मुक्त हो जाएगा, राइट सर एंड मैम्स, ठीक है। So it is done. So आपने देखा, so this is the thing. ये छोटा सा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, ज्यादा कुछ इसमें करना नहीं है, बस इतनी ही बातें हैं कि इसमें देखना, इसमें कोई एनालिसिस की जरूरत नहीं है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, तो जस्ट गो विद दैट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, एक देखते हैं, that is very important, environment and ecology से जुड़ा हुआ ये टॉपिक है।
और इसके बारे में आपको ध्यान में रखना होगा। ये पीटी स्पेसिफिक बात करेंगे, थोड़ा सा मेंस के पर्सपेक्टिव से भी यहाँ पे कुछ चीजें हैं। Rare black bellied bellied coral snake found in Uttarakhand. Rare black bellied, ठीक है ना, ब्लैक बेलिड यानी कि जिसका जो पेट है जो यहाँ है दैट इज रेड है, तो rare black bellied, sorry red नहीं ब्लैक है, black bellied coral snake found in Karnataka, Uttarakhand, ठीक है, ये मिला है। कंटेक्स्ट क्या है कि black bellied coral, black bellied coral snake वो मिला है अभी उत्तराखंड के जंगलों में, उत्तराखंड के जंगलों में पहली बार पूरे इतिहास में अभी तक first time in history black bellied coral by a group of researchers. The snake belongs to the Elapidae family. Elapidae family, ये इस एलापिडी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है ना। एंड जो है ये एस निरागढ़ वेंटर जो है आपका इसको नाम दिया गया है, तो ये जीनस है सिनोमी क्रूरस है, ये इसका जीनस है, ठीक है। तो एलापिडी जो फैमिली है इसमें क्या क्या लक्षण होता है इसके बारे में बात करेंगे, विवापेडी के भी लक्षण के बारे में बात करेंगे, हाइड्रोफेडी के बारे में भी बात करेंगे, क्या क्या लक्षण होते हैं, ठीक है, ताकि आप समझ पाए। तो एलापिडी फैमिली का है ये स्नेक है, ग्रुप का है ये snake belongs to belongs to Elapidae PD family, black bellied coral snake पहली बार उत्तराखंड में, इतनी बातें हो गई, ठीक है, ये देखा गया है जो जीवित है। अब कोरल जो है कोरल स्नेक्स के बारे में जान लेते हैं, ये क्या है। ये जो है ना कोरल स्नेक्स है ना, जो कोरल स्नेक्स हैं, ये जो कोरल सांप है ये ये लार्ज ग्रुप एलापिडी स्नेक्स हैं, ठीक है ना, एलापिडी स्नेक फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। और ये जो होते हैं आर वेनमनस होता है, यानी कि ये जहरीले होते हैं, वेनमनस होता है यानी काटेगा तो आदमी को मृत्यु हो सकती है। Commonly less involve in envenomation, इसका मतलब क्या है कि है तो ये वेनोमेनस, ठीक है, लेकिन जनरली ये शांत प्रवृत्ति के होते हैं, जल्दी ये काटते नहीं है, विष नहीं करते हैं, विष दंत का प्रयोग नहीं करते, यानी कि आपको जहर नहीं फैलाते, जनरली अवॉइड करते हैं, ठीक है ना। सो एन वेनोमेनस होता है, an act और instances of poisoning by venom, so less है, लेस कॉमनली आप देखेंगे बहुत कम संख्या में ये क्या होता है काटते हैं, ठीक है ना, बट वेनमस होते हैं, ठीक है ना। अगर इनके साथ छेड़छाड़ करें तो ये काट भी लेंगे, लेकिन जनरली क्या करते हैं ये अपना दांतों का प्रयोग, दंत जो विष है इनके विष दंत है उसका प्रयोग नहीं करते, ये ये पॉइजन्स का यूज नहीं करते। सो एन वेनोमेनन वेनोमेशन लेस इन्वॉल्व होते हैं। अब एलापिडी स्नेक्स आर क्या है, fossorial and slow solitary behaviour. ये क्या होते हैं, ये फोजोरियल होते हैं स्नेक्स, एलापिड स्नेक्स जितने भी होते हैं इस फैमिली में, एलापिड फैमिली में जितने भी होते हैं वो फोजोरियल्स होते हैं, और ये सोलिटरी बिहेवियर बिहेव करते हैं, अलग अलग अकेले अलग थलग रहने के का प्रयास करते हैं। They usually can be identified their their fangs, उनके जो दांत होते हैं इसकी तरफ से ये क्या होता है आइडेंटिफाई किए जाते हैं। इनके जो दांत होते हैं बड़े छोटे छोटे होंगे, ठीक है ना, इनके दांते जो है छोटे छोटे होंगे। So they usually can be identified by their fangs. In India only seven coral snakes species are found, ठीक है। इतनी बातें हो गई कोरल स्नेक्स के बारे में, ठीक है। आइडेंटिफाइड देयर फैंग्स यानी कि वो दांतों से, जो विष दंत होते हैं उससे, और ये जो होते हैं ये लक्षण है एलापिड स्नेक्स का कि इनके जो दांत होते हैं वो बहुत छोटे छोटे होते हैं, that is the smaller ones, smaller ones होंगे, ठीक है। So that is the identification of this elapid family snakes के बारे में, ठीक है। अगर हम लोग बात करें स्नेक्स इन इंडिया के बारे में, that is very very important. ये जो स्नेक्स इन इंडिया है इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखेंगे।
अकॉर्डिंग टू 2015 रिपोर्ट, अगर हम लोग बात करें 2015 की जो रिपोर्ट है जो ministry of health and family welfare ने जारी किया था, ठीक है ना, 2015 में ये रिपोर्ट जारी हुई थी ministry of health and family welfare के द्वारा on the management of snake bite, ठीक है ना। अगर कभी किसी को सांप काट ले, क्योंकि आपने देखा होगा कि इंडिया के गाँव में, रूरल एरियाज में अक्सर आप देखेंगे कि सांपों के काटने से कई ज्यादा कैजुअलिटीज हो जाती थी, काफी ज्यादा डेथ्स हुआ करता था स्नेक बाइट्स को लेकर के। तो जो स्नेक बाइट्स है उसको लेकर मैनेजमेंट को लेकर के जो है सो एक रिपोर्ट बनाई गई थी 2015 में ministry of health and family welfare के द्वारा, ठीक है, मैनेजमेंट ऑफ स्नेक्स बाइट के बारे में। उसी रिपोर्ट में एक बात अपने काम की थी, वो ये कहा गया कि पूरी दुनिया में अगर हम लोग बात करें, पूरी दुनिया में, पूरी ग्लोब पे अगर बात करें तो 2000 से ज्यादा, 2000 से ज्यादा स्नेक्स के टाइप्स मिलते हैं, 2000 से ज्यादा स्नेक्स के टाइप्स मिलेंगे, स्पीसीज मिलेंगे, ठीक है ना, 2000, मोर देन 2000 स्पीसीज मिलेंगे। इसमें से अगर हम लोग बात करें, इसमें से इंडिया में लगभग 300 स्पीसीज हैं जो कि पाए जाते हैं, ठीक है, 300 स्पीसीज, यानी कि पूरे दुनिया में सांपों की जो प्रजातियाँ हैं वो 2000 से ऊपर हैं। भारत में ये 300 हैं, 300 प्रजातियाँ, और इन 300 प्रजातियों में से जो 52 हैं वो क्या है, वेनमनस है, ठीक है ना, 52 जो है वो वेनमनस है, यानी कि विषैले हैं। इंडिया में कुल मिलाकर के लगभग 300 जो है स्पीसीज सांपों को मिलती है और इसमें से ये 5000 वेनमनस है। ग्लोबली अगर बात करें तो मोर देन 2000 स्पीसीज ग्लोबली है इन द वर्ल्ड है, ठीक है। इतनी बातें सभी लोग समझ गए, इसी रिपोर्ट में बताया गया। तो जो वेनमस स्नेक्स होते हैं, जो विषदंत वाले होते हैं, found in India belong to three families, three family से बिलोंग करते हैं। Venomous snakes found in India belong to three families. Elapidae family, Elapidae family जैसा मैंने आपको बताया कि इनके जो दांत होंगे वो छोटे होंगे, शॉर्ट फैंग्स होते हैं और ये फिक्स होते हैं in the front of the upper jaw, यानी कि जो जॉ हुआ ये है लोअर जॉ और ये अंदर जो होता है that is called upper jaw, ठीक है। और ये जो अपर जॉ में होंगे और छोटे-छोटे दांत होंगे, that is the characteristic of Elapidae family species. क्या जो भी स्नेक्स आएँगे इसमें, उसमें जो नीचे नहीं बल्कि ऊपर की तरफ, ऊपर ऊपर आपने देखा होगा कभी सांप आप जो काटता है तो आप देखिएगा जो विष निकालते भी हैं, जो विषय वाले हैं, खास करके हमने देखा किंग कोबरा वगैरह का जो एलापिडी फैमिली का ही आता है, तो उसको देखेंगे ऐसे करके यहाँ पर आपने देखा होगा, आप देखेंगे कि जब भी स्नेक को निकाला जाता है तो देखिएगा स्नेक को ला करके ना यहाँ पर अपर फैंग को उसको यहाँ पर मैं क्या कहता है लगाया जाता है, क्योंकि यही जो अपर जॉ है यहाँ पर मैं इसको फिक्स रखा जाता है और ये अपर जॉ है और यहीं पर मैं ये जो दांते हैं इसकी फिक्स होती हैं अपर जॉज पे, ठीक है। सो दिस इज कॉल्ड आपका क्या है, ये है आपके स्नेक, ठीक है ना, ये स्नेक है, ये आपके पास ये स्नेक है, ठीक है, ये स्नेक है, ठीक है। तो ये अपर जॉ में जो है आप देखेंगे, ये अपर जॉ में, ये अपर जॉ में इसके जो फैंग्स होंगे, दांत होंगे, वो छोटे-छोटे हुआ करते हैं और ऐसे ही यहाँ पर आप जो है विष निकालते हैं इनका ताकि आप एंटीवेनम बना सकें, ठीक है। तो ये अपर जॉ में फिक्स होंगे और ये छोटे-छोटे दांत, that is the characteristic of Elapidae, ये याद रखिएगा साइंस, बेसिक साइंस में, ठीक है ना। So venomous snake found in India belongs to three families, Elapidae family, short fangs fix in the front of the upper jaw, upper jaw में फिक्स होगा।
दूसरा है वाई, वाइपर रेडी, ठीक है, रेडी। इसमें क्या होता है, जो वाइपर्स होते हैं इनके दांते जो होते हैं वो लंबी होती है, दांते कंपेरेटिवली लंबी, लंबी होंगे, लॉन्ग फैंग्स होंगे, and that is hinge and folded back into the mouth. और ये क्या होंगे, थोड़ा सा फोल्डेड होंगे, यानी दांत जो है थोड़ा सा अंदर की तरफ मुड़ा रहेगा, समथिंग लाइक दिस, ठीक है ना। ये जो आप देख पा रहे हैं this a hook kind of shape, this is called this. तो ये इसके पास क्या है, ये इसके पास जो होता है फ्रंट में लॉन्ग फैंग्स होंगे, लंबे दांत होंगे, that are hinged and folded back into the mouth. And दूसरा होता है हाइड्रोफिडी, ठीक है, हाइड्रोफिडी जो कि सी स्नेक्स होते हैं, जो कि पानी में रहते हैं, सीज में होते हैं। तो these are three type of species of, uh, venomous snake in India, Elapidae, Viperidae, ठीक है, एंड then हाइड्रोफिडी, ठीक है, these are three types. तो आपने इनके कैरेक्टर्स के बारे में समझ लिया, so that is very very important, इनके कैरेक्टर्स को भी आपको याद रखना होगा, ठीक है सर एंड मैम्स। सो इतनी बातें हम लोग सभी लोग समझ गए, so that's a great one, ठीक है, ठीक है सर, इतनी बातें सर सभी लोग समझ गए। सो ये हमारी बातें हो गई, ठीक। द मोस्ट कॉमन इंडियन जो एलापिडीज है ना वो है Naja naga, that is called Indian cobra, ठीक है। मोस्ट कॉमन इंडियन एलापिड्स हैं, एलापिड्स हैं, इंडियन एलापिड्स मोस्ट कॉमन है, ये नागा नागा है, इंडियन कोबराज हो गए जिनको इंडियन कोबरा बोलते हैं। एंड दूसरा है बुंगारुस सीरुलियस जो कि इंडियन करैत होता है। आप जानते हैं किंग कोबरा से ज्यादा खतरनाक होता है करैत के बारे में, आपने पढ़ा भी होगा टेंथ की किताबों में। दोबिया रुसेलिस जिसको बोलते हैं रसल्स वाइपर, एंड जो है उसका देखें सॉ स्केल्ड वाइपर होता है। These are known as the big four, ठीक है ना। इंडिया में जो एलापिड फैमिली के जो वेनमस स्नेक्स होते हैं उनमें ये चार जो हैं वो बड़े खतरनाक हैं, बिग फोर्स में आते हैं, कैटेगरी में आते हैं, किंग कोबरा, करैत, उसके बाद देखेंगे रसल वाइपर, और आपके पास हो गया ये आपके पास सॉ स्केल्ड वाइपर। ये चार जो हैं ये आपके पास ये काफी खतरनाक कैटेगरी के जो है सो एलापिड वेनमस स्नेक माने जाते हैं, ठीक है। करैत के बारे में कैरेक्टरिस्टिक है जो गाँव से जिनका संबंध होगा शायद उनको पता होगा कि करैत जो होता है ये एक्टिव होता है रातों में, रात में एक्टिव रहता है जनरली। रात में क्या करे करैत और एक्टिव ड्यूरिंग द नाइट, ठीक है, नाइट आवर्स में ये क्या होता है, आवर्स में ये एक्टिव होते हैं, active during the night hours, often biting the person sleeping on the floor bed, ठीक है ना। अगर कई बार आपने देखा गाँवों में आदत होती है कि छत पे आपने आराम से चादर बिछाया, सो गए, मैट लगाया और सो गए, तो इस समय जो होता है इनका विचरण होता रहता है, रात में ये आराम से विचरते रहते हैं, ठीक है ना। ये जो करैत होता है ये रात में जनरली विचरता रहता है और बड़े खतरनाक, बड़ा गुस्सैल टेम्परामेंट का होता है। करैत जो बहुत एक्टिव होता है, बहुत ज्यादा एक्टिव होता है और थोड़ा गुस्सैल टाइप का होगा, ठीक है। तो अगर कभी भी नाइट आवर्स में आप सो रहे हैं जमीन वमीन पे, तो आप देखेंगे यहाँ पर, मैं अक्सर गाँवों में सुना होगा आपने कि ये क्या करते हैं, सोते हुए व्यक्तियों को काट लेता है ऑन द फ्लोर बेड और डेथ हो जाता है, ठीक है ना, मैक्सिमम, ठीक है। ये आपने देखा होगा करैत जो है एक्टिव होता है रात में जनरली, और खासकर उस समय कैजुअलिटी ये कर देते हैं जब स्नेक बाइट कर लेते हैं, जब आप जमीन पे सोए रहते हैं, बेड वेड लगा के सोते हैं, वहां पे ये काट करके आपको निकल जाता है on the floor bed maximum.
वाइपर है और जो कोबरा है, जो मैक्सिमम टाइम में हम देखेंगे वाइल्ड मैक्सिमम वाइपर एंड जो कोबरा है, जो कोबरा और जो वाइपर है, ये दिन में एक्टिव होते हैं और वो भी मॉर्निंग आवर्स में generally occur during the day और अर्ली डार्कनेस, अर्ली डार्कनेस दिन में या डे में अर्ली डार्कनेस में ये एक्टिव होंगे। While watering the plantation on walking barefoot in the grass और फार्मिंग लैंड्स, ठीक है ना। जनरली क्या होता है गांवों में ये कल्चर आपने देखा होगा, लोग क्या करते हैं कि अपना सुबह में जाते हैं वो अपना खेत वेत में पानी वानी डालने के लिए, या आपके बाग बगीचे होते हैं तो वाटरिंग करने का काम करते हैं। तो कई बार हेल्थ कॉन्शियस होते हुए आप लोग क्या करते हैं कि वॉकिंग वॉक भी करते हैं, स्ट्रॉल, ब्रिस्क वॉक भी नहीं बल्कि स्ट्रॉलिंग करते हैं, आप आराम से थोड़ा सा घास पे नंगे पैर चलते रहते हैं। तो जनरली अगर कहीं से कोई किंग कोबरा या वाइपर अगर आ गया, viper is also equally very dangerous, equally dangerous, तो ये आपको वहां पर बाइट कर लेता है। जनरली यहाँ पर कहता है जस्ट अवॉइड। तो इसलिए कई बार क्या होता है कि आप देखेंगे कहीं भी, जैसे खास करके इंडोनेशिया, फिलीपींस ये जो रहे, या फिर जो पैडी फील्ड्स होते हैं जहाँ पानी वानी लगा रहता है, वहां पर जनरली लोग जो किसान होते हैं वो बेर जो है पैर में जो है बूट पहन करके काम करते हैं ताकि कुछ भी स्नेक बाइट्स वगैरह से वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें मैक्सिमम स्ट्रेंथ तक, ठीक है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि स्नेक अगर बहुत लंबा चौड़ा है तो काफी लंबा वो फन भी उठा सकता है, ठीक है, and then he can bite you, ठीक है। तो यहाँ पर ये होता है जनरली हमने टेंडेंसी देखा है कि करैत जो होता है वो एक्टिव होता है ड्यूरिंग नाइट्स में, ड्यूरिंग नाइट्स, और जो आपके पास वाइपर और जो आपका किंग कोबरा है वो होता है दिन में या अर्ली मॉर्निंग आवर्स में, जो अर्ली डार्कनेस होता है, जो मॉर्निंग का समय होता है, उसमें ये एक्टिव होता है, ठीक है ना, generally. So this is the trait, ये जो फीचर्स हैं, ये ट्रेट फीचर्स हैं इनके, जिनको कि आपको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है, ठीक है सर। चलिए इतनी बातें हो गई आपके साथ। So that's did we did this. अगर हम बात करें फर्दर, अब ये जो स्नेक्स है ना, जितने भी स्नेक्स हैं, अब आइए एनवायरमेंट इकोलॉजी में जो मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था अभी, तो उसमें देखेंगे कि आपके शेड्यूल्स के अंदर जो है सो क्या किया जाता है, स्नेक्स को प्रोटेक्ट किया जाता है। तो फर्दर ऑल स्नेक्स, जितने भी स्नेक्स हैं are protected by the law, ठीक है ना, जितने भी स्नेक्स हैं they are protected by the law, ये कानून के द्वारा इनको प्रोटेक्ट किया गया। All snakes are protected by law. Cobra, rat snakes and जो है checkered keelback are protected in the schedule 2 of wild life protection act 1972, ठीक है ना। तो आप देखेंगे इसमें जो किंग कोबरा है यानी कि नाग जिसको हम लोग बोलते हैं, जो रैट स्नेक्स हैं वो, और चेकर्ड कील बैक ये है जो है schedule 2 of wild life protection act 1972 के अंदर प्रोटेक्टेड है, ठीक है। और जो बाकी स्नेक्स हैं वो आपके शेड्यूल 4 के अंदर, रेस्ट आर प्रोटेक्टेड अंडर आपके शेड्यूल 4। तो ये आपको याद रखना है कि एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी के पर्सपेक्टिव से ये सवाल भी कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो जो किंग कोबरा है, कोबरा है, रैट स्नेक्स हैं और जो चेकर्ड कील बैक है, they are protected in under in schedule 2 of wild life protection act 1972। और अगर हम लोग बात करें कि जो बाकी अन्य सांप है ना, वो जो है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 4 में प्रोटेक्टेड है। तो ये याद रखिएगा, शेड्यूल 2 और 4, 1 2 2 3 4 सारे याद हैं, मैंने कैटेगरी करके आप लोगों को बता भी रखा हुआ है, तो इसको याद रखेंगे, that is equally important for your examination, ठीक है। Why snakes are important now? So snakes के दो इंपॉर्टेंट है, एक तो मेडिसिनल यूज है और दूसरा एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में जो है आपका जो है फूड चेन को मेंटेन करने के लिए भी ये काम आता है, ठीक है। So why snakes are important, इसके दो काम है, मेनली टू रीजंस हैं, मेनली टू रीजंस। पहला मेडिसिनल है और दूसरा एनवायरमेंटल है, एनवायरमेंटल, ठीक है ना, मेडिसिनल और दूसरा एनवायरमेंटल है।
जो वेनमनस स्नेक्स है, स्नेक्स है ना, मेडिसिनल, इनके मेडिकल जो सिग्निफिकेंस है, क्योंकि इससे एंटी वेनम तैयार करते हैं। एंटी वेनम यानी कि जो है सो बोलते हैं ना उसको, लोहे का लोहा काटता है, तो इन्हीं के जहर से आप दवा बनाते हैं कि अगर किसी को काट लिया, ठीक है ना, सांप ने काट लिया तो आप उसको प्रोटेक्ट करते हैं। So venomous snakes have medical significance. Snake antivenoms is a mixture made from venom extracted from the big four snakes, cobra, krait, Russell viper and the saw-scaled viper. Antivenom is used to treat a person who has bitten by snakes, ठीक है ना। तो स्नेक्स के द्वारा काट किया तो इसका एंटीवेनम हम बनाते हैं। अब ये जो एंटीवेनम्स है ना, ये बेस्ड होते हैं पॉलीक्लोनल एंटीबॉडीज पे, ठीक है ना। ये एंटीवेनम्स हैं बेस्ड ऑन पॉलीक्लोनल एंटीबॉडीज, जो कि हम ड्राइव करते हैं from the plasma of hyper immunized animals. Hyper immunize जो एनिमल्स होते हैं उनसे हम लोग क्या करते हैं, उसकी प्लाज्मा से इसको ड्राइव करते हैं, इसको प्राप्त करते हैं। And remain the only specific treatment against animal envenoming, जो है ना, जो, जो जानवर जो विष निकालने का काम करते हैं उनसे बचाव के लिए हमारे पास एकमात्र जरिया है वो पॉलीक्लोनल जो एंटीबॉडीज के, के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, जो है एंटीवेनम को डेवलप करते हैं, जो कि प्लाज्मा ऑफ जो हाइपर इम्यूनाइज्ड एनिमल्स हैं उनसे हमें एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है। They are important to farming and ecology as well. तो ये हो गया मेडिकल, इसका बेनिफिट सिग्निफिकेंस हो गया। और ये याद रखना, polyclonal antibodies derived from the plasma of hyper, hyper immunized animals and remain the only specific treatment against the animals in venom, uh, venomings, ठीक है। अब इसका फार्मिंग एंड इकोलॉजी में इंपॉर्टेंस देखते हैं क्या है। What is the importance that in farming and ecology they not only keep the food web in balance, food web in balance को आप मेंटेन करके रखते हैं, ठीक है ना, but also use venom to control, kill and digest their prey. जैसे कि रोडेंट्स वगैरह, चूहे वगैरह को ये खा जाते हैं, ठीक है ना, तो इनको क्या करें, इनगल्फ करेंगे, तो अपना जो इनके अंदर विष होता है उसी से इसको ये मारते हैं, ठीक है ना। Without them the numbers of prey species would increase to unnatural levels and those animals that eat snakes will struggle to find food, ठीक है ना। Those animals that eat food snakes, अगर ये मान लीजिए इस चेन में ना रहे तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा, ये आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, ठीक है। Snakes use highly developed sense of sight, taste, hearing and touch to locate, recognize and track their prey. अब स्नेक्स के अंदर ये जबरदस्त ये गुण होता है, use their highly developed sense of sight, sense of sight, taste, hearing and touch to locate, recognize and track their prey, ठीक है। रैट्स आर, जो चूहे होते हैं, are known to damage crops. अब जानते हैं कि खेतों वेतों में जो चूहे होते हैं वो आपके अनाज को बर्बाद कर देते हैं, अनाज को बर्बाद कर देते हैं। अगर ये स्नेक्स ना हो, ठीक है ना, ये रैट्स होते हैं, तो ये स्नेक्स क्या करेंगे, the only predator that can go inside a rat hole. और ये एकमात्र प्रेडेटर हैं जो स्नेक्स होते हैं जो चूहे के बिल में जाकर के उसके क्या करते हैं, उसको ये खा लेते हैं, ठीक है। अगर ये ना हो तो हमारे साथ फार्मिंग को बड़ा नुकसान होगा, ठीक है ना, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगा, क्योंकि जो रोडेंट का जो पॉपुलेशन, चूहा जो रोडेंट फैमिली में आता है, रोडेंट आते हैं, तो चूहा जो है यानी रोडेंट पूरी फैमिली है, उसका पॉपुलेशन बहुत ज्यादा ग्रो कर जाएगा और हमारे जो है सो फार्मिंग के लिए दैट वोंट बी गुड, तो ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होगा, ठीक है। तो ये टॉपिक था आपका एनवायरमेंट इकोलॉजी से जुड़ा हुआ, इसको भी आप लोगों ने देख लिया, दैट वी डिड दैट. जो नेक्स्ट टॉपिक है वो भी हम लोग देख लेते हैं। What is this? Supreme Court कोर्ट जो है tell centre to pay ex gratia to kin of Covid dead. ये that is very very important. ये मेंस के पर्सपेक्टिव से भी याद रखिएगा, ये यहाँ भी काम आएगा। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि pay ex gratia to kin of Covid dead. अभी हुआ क्या है कि आप जानते हैं कि India is a welfare state, तो सरकार की जिम्मेदारी है कि अगर कोई प्रॉब्लम अगर होता है यहाँ पर मैं तो क्या कर सके कि यहाँ पर मैं एक मिनट, तो आप देखेंगे क्या कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बात कही है कि इंडिया क्या है, एक वेलफेयर स्टेट है। दो तीन इक्वेशन को समझ लीजिए, अभी फिर समझाना आसान हो जाएगा। हमारे यहाँ national disaster management authority that is called NADMA, NDMA, chairman इसके प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं कि नडमा के जो प्रोविजंस पढ़ेंगे, 2008 का जो प्रोविजन है नडमा एक्ट 2005, तो उसमें यह कहा गया है कि अगर नेचुरल जो कोई डिजास्टर अगर होता है, ठीक है ना, डिजास्टर कुछ होता है तो डिजास्टर में सरकार क्या करेगी, कॉम्पनसेशन दे, कॉम्पनसेशन देने का काम करेगी, कॉम्पनसेशन देगी उन लोगों को जो डिजास्टर से प्रभावित हुए हैं, ठीक है, डिजास्टर से प्रभावित हुए हैं। इतनी बात समझ गए। एनडीएमए के चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर, और एनडीएमए का जो एक्ट है, जो, जो आपके पास, this act, what is this act is called, जो I am just forgetting the act name, अभी बहुत सिंपल सा नाम है जो अक्सर मैं बोलता भी रहता हूँ, two thousand, disaster management act 2005। तो उसमें ये प्रोविजन है कि अगर कोई भी, अगर आप देखेंगे कि जो नेचुरल कैलामिटी होती है, डिजास्टर होता है, तो उसके वक्त जो डिजास्टर आएंगे, नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं, तो उसमें जो लोग अफेक्टेड होते हैं तो उनको क्या करेंगे सरकार, बीइंग अ वेलफेयर स्टेट, सरकार का काम क्या है, उन सबको कॉम्पनसेशन देना, उनको थोड़ा सा अनुदान देना, उनकी थोड़ी, उनको पैसे से सपोर्ट करना, फाइनेंशियल एड करना, ठीक है। अब हुआ यहाँ मुद्दा क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने, जुडिशरी ने कहा कि जो भी कोविड नाइनटीन से जिनका डेथ हुआ है उनके किन को भी क्या किया जाना चाहिए, उनको एक्स ग्रेशिया अमाउंट उनको दिया जाना चाहिए as per the provision of जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, ठीक है, 2005, ठीक दिया जाना चाहिए। सरकार ने इसके आलोक में कहा कि सरकार ने इसका जवाब दिया इनिशियली कुछ दिनों पहले ही कि जो कोविड है that is not a natural disaster. Natural disaster को डिफाइन करते हुए कहा कि फ्लड हो सकता है, ड्रॉट हो सकता है, आदि हो सकता है, ये सारी चीजें हो सकती हैं, but it can not be, cyclone hit हो सकता है, but it can not be a disaster, it can not be a disaster, it can not be a disaster, ये डिजास्टर नहीं है, ठीक है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि it can be a disaster, फिर उसने इंटरप्रेट किया, इंटरप्रेट किया था लाइंस को, और लाइंस को उतना इंटरप्रिटेशन में हमें जाना नहीं है, तो उसने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को जो है इंटरप्रेट किया जुडिशरी ने, और उसमें कहा कि इसमें आपको एक्स ग्रेशिया अमाउंट आपको जो है सो कोई भी कोविड से जो उनका डेथ हुआ है उनके किन्स को आपको देना चाहिए, and that is 4 lakh rupees, ठीक है ना, ये 4 लाख रुपीज के बारे में बोला गया है। तो इट इज अबाउट दैट। तो आपको यही सारा का सारा चीज यहाँ पर समझना है कि क्या क्या प्रोविजन है, एनडीएमए का चेयरमैन पर्सन कौन होता है, क्या प्रोविजंस किए गए और किस आधार पर जुडिशरी ने इनसे ये कहा है कि ये आपको जारी करना चाहिए। इतनी बातें तो हो गई बैकग्राउंड में। अब पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से कुछ चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एक मिनट, लाइट नहीं है, बहुत तकलीफ की बात है, एक मिनट जरा रुक जाइएगा।
ठीक है, तो आपने देखा क्या यहां पर मैं एक पॉलिटिकल है वो है रिट, रिट जारी किया है, वो कौन सा है, वो है मैंडमस। मैंडमस रिट के बारे में हमें बात करना है। मैंडमस में क्या होता है कि हमने आपको पढ़ाया भी है, पहले बताया भी है कि जो है मैंडमस का अर्थ है परमादेश, परम आदेश, सबसे बड़ा आदेश। अगर कोई कार्यपालिका, प्राइम मिनिस्टर कार्यपालिका है, अगर कार्यपालिका अपने कार्यों का वहन ना करे, ठीक है ना, अगर नहीं करते और इससे किसी के फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन अगर हो रहा है, ठीक है ना, तो वहां पर मैं मैंडमस जारी किया सकता है। हालांकि अब ये केवल एग्जीक्यूटिव तक ही नहीं है, बल्कि जुडिशरी यानी कि जो लोअर जुडिशरी है उनके लिए भी ये मैंडमस जारी किया जा सकता है। तो इतनी सारी बातें जो क्लब है इस Supreme Court tells centre to pay ex gratia to kin of gratia to kin of Covid dead, इसके बारे में हमें बात करना है, ठीक है। इतनी बातें समझ पा रहे हैं, इसी पर्सपेक्टिव में इस पूरे के पूरे आर्टिकल को हमें समझना है, जानना है, पढ़ना है, ठीक है। इतनी बात सभी लोग समझ गए, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ऑन वेडनेसडे यानी कि आज थर्सडे यानी कि कल, directed the government to frame rules within 6 weeks. तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, डायरेक्ट किया है किसको, गवर्नमेंट को, कि फ्रेम कीजिए एक rule within 6 weeks on payments of ex gratia to the families of those who have died of COVID 19, ठीक है। दिस इज द रूलिंग, अभी आ गया है, डायरेक्ट किया है, डायरेक्शन है ऑफ द सुप्रीम कोर्ट किसको, गवर्नमेंट को। दैट इज द आपका कंटेक्स्ट है। इसमें कहा, आप ये जान लीजिए कि जो नदमा है, NADMA, that is called National Disaster Management Authority, इसके जो चेयरपर्सन होते हैं वो कौन होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं। अभी इसमें यह कहा गया कि सरकार, सुप्रीम कोर्ट ये बात इसलिए कहनी पड़ी कि आप एक फ्रेम रूल करें, रूल जो है रूल फ्रेम करें 6 वीक्स के अंतर्गत कि एक्स ग्रेशिया अमाउंट जो है वो आप क्या करेंगे, कोविड जो डेथ जो लोग हैं उनकी फैमिली को, उनके किन्स को देने के लिए, वो इसलिए क्योंकि जो है ये जो है फेल रहे हैं, ये नदमा फेल रही है, ठीक है ना, परफॉर्म इट्स ड्यूटी, जो कि स्टैट्यूटरी ड्यूटी है, क्योंकि एक्ट बता रहा है कि रेफरेंस सरकार क्या ले रही है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005, तो ये स्टैट्यूटरी ड्यूटी है कि आप उनको कॉम्पनसेट करें। स्टैट्यूटरी का मतलब है जो कि पार्लियामेंट ने बनाया, तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, एक्ट का मतलब that is made by the parliament, तो it is the statutory duty किसका है, नदमा का, कि आप क्या करें, उनको क्या करें, आप कॉम्पनसेट करें। तो आपने किया नहीं है, इसलिए सरकार, सुप्रीम कोर्ट ने आपको गाइडलाइन दिया है, डायरेक्ट किया है कि 6 सप्ताह के भीतर में आप एक फ्रेमवर्क बनाएं कि आप किस तरीके से इन लोगों को जो एक्सग्रेशिया अमाउंट है, वो सपोर्टिव पैसा है, वो आप देंगे, कॉम्पनसेशन देंगे, ठीक है ना, by not having envisaging a compensation schemes, ठीक है। So this is the entire thing. इतनी बात समझ पा रहे हैं, स्टैट्यूटरी ड्यूटी का मतलब समझ में आ रहा है, ये प्रोविजंस आपको समझ में आ रहे हैं, यहाँ सरकार का, सुप्रीम कोर्ट का क्या मानना है, प्राइम मिनिस्टर को क्यों बोला गया, डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को क्यों बोला गया, व्हाट इज स्टैट्यूटरी ड्यूटी, आपने इन सारी चीजों को समझ लिया, ठीक है ना। ये लाइन है, ये कंटेक्स्ट है जो आपने देखा न्यूज़पेपर का, राइट सर मैम। अब आइए इन डेप्थ में हम लोग बात करते हैं। Currently there is no scheme for ex gratia payment for Covid deaths. अभी वर्तमान में भारत में अगर बात करें तो कोई भी स्कीम नहीं है, no scheme for ex gratia payment for Covid deaths, ठीक है ना, due to the absence of any such provision under the minimum standards of relief relief declared by NADMA for the pandemic, ठीक है। अब मेरी बात समझ पा रहे हैं ये, अब इतनी सारी चीजें हो गई, आपने इसको ध्यान में रख लिया। अब देखिए, हमेशा जो अभी मैं आप लोगों को, जो मैंने कल भी आप लोगों से बोला था, जो मैं Current Affairs को चीजों को भी वहां रिलेट कर रहा हूं आपके लिए गवर्नेंस में, तो आप इसको ध्यान में रखें। ये जो पॉइंट्स है ना, इसको आपको याद रखना है। These points should be noted. कहां कहां याद रखेंगे, तो पहला ध्यान रखेंगे कि ये सारे डायरेक्शंस आ रहे हैं, इसमें क्या है कि rule of law, rule of law आपको दिखाई दे रहा है, रूल ऑफ लॉ दिखाई देगा। रूल ऑफ लॉ अगर है तो जो कोई भी स्टेट होगा that would be welfare state, welfare state, ठीक है ना, वेलफेयर स्टेट है। कल हमने बात करा था मैकेनिज्म, इंस्टीट्यूशन एंड प्रोसेसेस के बारे में गवर्नेंस में। जो लोग हैं, जो लोग प्लस वाले हैं उनको ध्यान रखिएगा। गवर्नेंस एंड प्रोसेसेस के बाद, गवर्नेंस में हमने कल बात किया था प्रोसेसेस, ये क्योंकि अभी यहाँ पॉसिबल नहीं है उनको पूरा टैकल करना, क्योंकि ये उन लोगों के लिए जो लोग हैं वहां प्लस पे, तो उनको ये बताने के लिए कि आप इनको ऐड कर सकते हैं। प्रोसेसेस एंड जो है आपके पास क्या है, मैकेनिज्म, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इंस्टीट्यूशंस, ठीक है ना, इंस्टीट्यूशंस के बारे में हमने बात किया। तो प्रोसेसेस कल हमने डिस्कस करा था गवर्नेंस में, इंस्टीट्यूशंस हमने डिस्कस करे थे, इसके मीनिंग, मतलब और मायने समझे थे। तो प्रोसेस और इंस्टीट्यूशंस में आप देखेंगे कि यहाँ आपने देखा था गवर्नेंस इज अ प्रोसेस, तो इस प्रोसेस में रूल ऑफ लॉ, ठीक है ना, और ये वेलफेयर स्टेट को रिलीज करता है, वेलफेयर स्टेट को एस्टैब्लिश करेगा। और वेलफेयर स्टेट अगर आपके पास है तो इस रूल एंड इंस्टीट्यूशंस के माध्यम से आप गुड गवर्नेंस को जो है एस्टैब्लिश करते हैं, गुड गवर्नेंस, गुड गवर्नेंस को आप एस्टैब्लिश करने का काम करेंगे, ठीक है ना, सुशासन को, दैट इज कॉल्ड सुशासन, सुशासन को करेंगे। तो ये बात याद रखें कि ये सारी जो बातें सुप्रीम कोर्ट ने ये जो बातें अभी कही हैं कि आपके पास सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है आपसे कि सर आपको क्या करना चाहिए, जो आई मीन, uh, नदमा को जो ये आदेश जारी किया है वो क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पर रूल ऑफ लॉ है। अगर सरकार अगर नहीं फॉलो करती तो आपको बाइंड करवाए। सरकार क्या है ये आगे और हमें डिटेल में बात भी करना है। सरकार जो है यहाँ पर डेस्पॉट नहीं है, सरकार जो है यहाँ पर आर्बिट्ररी कोई डिसीजन नहीं ले सकती, उसे जो भी काम करना है as per the provisions of the constitution करना। और ये कॉन्स्टिट्यूशन किसने दिया है आपको, we the people of India ने दिया। यानी कि जो पावर है, अथॉरिटी है, that is everything lie in the hands of the people of India, ठीक है, पीपल है, लोगों के हाथों में है। तो आपको ये याद रखना है कि rule of law, welfare state and the good governance को एस्टैब्लिश करने के लिए ये जो प्रोसेसेस एंड इंस्टीट्यूशंस हैं इसी के पार्ट के रूप में हमें इसको देखना भी है। तो आप लोग इस एग्जाम्पल को भी कोट कर सकते हैं। अभी जब हम आगे और डिटेल बात करेंगे, this example could also be quoted right over there, ठीक है ना। Currently there is no scheme for ex gratia payment for COVID deaths due to the absence of any such provision. So under the minimum standards of what relief declared by NADMA for the pandemic. So Supreme Court has given just to maintain rule of law, just to, uh, maintain the ethos of, uh, I mean the welfare state. Supreme Court ने यह आदेश जारी किया है कि within 6 weeks you have to give a framework for that, ठीक है ना। सो इतनी बातें आप यहाँ पर कोट कर सकते हैं, that could be an example for that, ठीक है। सो जो लोग हैं वहां पर मैं उसको आप लोग कोट कर लीजिएगा, right sirs and ma'ams. So now next, ठीक है। सो इतनी बातें हो गई। The centre has also asked state not to use disaster relief funds to pay, ठीक है ना। सेंटर ने ये कहा है, सेंटर ने यानी कि केंद्र सरकार ने बड़ी चालाकी से एक काम किया था, has also asked states not to use disaster relief fund, not to use, not to use disaster relief funds to pay compensation to the kin of those who died of COVID, ठीक है ना। इसने राज्यों से कहा, क्योंकि राज्य तो ऐसे खास्ता हो जाएगा, राज्यों के पास ऐसे ही हमेशा देखेंगे कि हालत खराब होती है, राज्य जो है हमेशा है वो क्या करता है कि वो सेंटर के ऊपर डिपेंड करता है। मोस्ट ऑफ द केसेस में आप देखेंगे कि सेंटर से वो पैसा डिमांड करता है कि भाई हमें अपने मेंटेनेंस के लिए हमें क्या चाहिए, हमें कॉम्पनसेशन चाहिए ताकि हम अपने एक्टिविटी को रन करवा पाए, ठीक है। इतनी बातें समझ, समझ, समझ पा रहे हैं सभी लोग। Center has also asked states not to use disaster relief funds to pay compensation to the kin of those who died of COVID, ठीक है, डाइड ऑफ कोविड, ये हो गया। Some states such as Bihar, Karnataka and Delhi.
and Delhi have been paying compensation for COVID deaths from individual chief ministers relief funds. ठीक है, कुछ राज्यों ने अपना इनिशिएटिव लेते हुए क्या किया है, इंडिविजुअल चीफ मिनिस्टर का रिलीफ फंड है वहां से, स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी भी होती है, नदमा में के प्राइम मिनिस्टर हो गए तो state disaster, state disaster management authority होगा, उसके हेड कौन हो गए, चीफ मिनिस्टर हो गए। तो चीफ मिनिस्टर ने क्या किया, अपने रिलीफ फंड से इन राज्यों में कुछ पैसे जारी किए हैं, लेकिन बाकी राज्यों में नहीं दिया गया, ठीक है। तो सरकार ने इसको ध्यान में रखा। अब जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट आ जाते हैं, आपने ये कंटेक्स्ट समझा। अब जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट आ जाइए, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग बात करें। What is this judicial pronouncement, ठीक है सर, इतनी बात समझ पा रहे हैं ये। सो जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट क्या है, ठीक है। Supreme Court held that it was a duty of NADMA to issue uniform guidelines, ठीक है ना। अब ऐसा नहीं है कि बिहार कर्नाटका ने, अगर मान लीजिए इन राज्यों ने दिया भी है, तीन राज्यों ने दिया कि बिहार कर्नाटका एंड दिल्ली ने दिया है, तो क्या है कि ऐसा नहीं कि बिहार को जो मन करे वो कॉम्पनसेशन दे दे, कर्नाटका को जो मन करे वो दे दे, दिल्ली को कुछ और दे दे, क्योंकि पैंडेमिक है, ठीक है, पूरे कंट्री में है ये, ठीक है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि देखो भैया, स्टेट के ऊपर जिम्मेदारी मत छोड़ो, ठीक है, और स्टेट के ऊपर जिम्मेदारी छोड़ने के लिए भी सेंटर का अपना एक लॉजिक है। लॉजिक ये कहा गया कि Covid is related to the health, और हेल्थ जो है वो स्टेट सब्जेक्ट है, ठीक है ना, राज्य की जिम्मेदारी है। एनीवेज, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखो it is the duty of the NADMA कि वो क्या करे, वो इंश्योर करे uniform guideline on the ex gratia payment. ये यूनिफॉर्म गाइडलाइंस होनी चाहिए सभी के लिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि किसी स्टेट में कुछ हो, किसी स्टेट में कुछ भी हो। To avoid any heart burning and discriminatory treatment for the victims. ये विक्टिम्स हैं, पैंडेमिक के विक्टिम्स हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए किसी को ज्यादा किसी को कम मिल रहा है, बल्कि यहाँ जो हार्ट, हार्ट बर्निंग सेंसेशंस हो रहे हैं, जो अभी हुआ है क्योंकि उनके अपने near and dear ones loss कर गए हैं, तो ऐसी जगह आप क्या करें कि जो भी डिफरेंट स्टेट्स में उन सभी के लिए यूनिफॉर्म गाइडलाइंस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बिहार में कुछ है, कर्नाटका में कुछ है, दिल्ली में कुछ और है, मध्य प्रदेश में कुछ और हो, राजस्थान में कुछ और हो, तो एक यूनिफॉर्म आप जो है गाइडलाइन जारी करें, ठीक है ना। कोर्ट्स डायरेक्टेड नडमा, कोर्ट ने डायरेक्टेड किया है किसको, नडमा को, जिसके की हेड कौन है, प्राइम मिनिस्टर है, टू रिकमेंड गाइडलाइंस, रिकमेंड करें guidelines for ex gratia assistance on account of loss of life to the family, loss of life of the family members, family members of the person who died due to COVID-19 as mandated under section 12 clause 3 of Disaster Management Act 2005। तो आपको ये याद रखना है पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि कहां से ये कॉम्पनसेशन देने की बात की गई, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है। तो ये है आपके पास जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है 2005 का, उसके सेक्शन 12 क्लॉज 3 के अंतर्गत ये बातें कही गई हैं। For the minimum standards of relief to be provided to the persons affected by disaster, affected by disaster over and above the guidelines already recommended, ठीक है ना, इनके ऊपर आपको देने की बात की गई है। Right sirs and ma'ams, Court rejected the center's contention that it was not bound to make ex gratia payments since COVID was different from natural disaster. तो कोर्ट ने जो कहा, कोर्ट रिजेक्टेड, कोर्ट ने रिजेक्टेड किया क्योंकि जो सेंटर ने कंटेंशंस डाला था कि court centre is not bound, not bound to make ex gratia payment since COVID was different from natural disaster. These are like floods, earthquakes, etc. Therefore, the Disaster Management Act will have to be interpreted to mean that such a scheme on ex gratia was only recommendatory and not mandatory. दूसरी बात, सेंटर ने ये बात भी कही थी कि जो भी प्रावधान यहाँ किए गए हैं वो केवल केवल रिकमेंडरी नेचर के हैं, ना कि वो मैंडेटरी हैं, नॉट कि ये मैंडेटरी हैं। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर ये जिम्मेदारी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया इसको रिजेक्ट कर दिया कि देखो भैया ये कुछ भी नहीं, यहाँ पर रिकमेंडरी काम चलेगा, आपको क्या करना है, आपको पैसा देना पड़ेगा, दैट इज मैंडेटरी, ठीक है ना। और ये जो इसमें सेंटर ने ये भी कहा था कि भैया ये जो है हमारे पास नेचुरल डिजास्टर है ना, उससे ये अलग है, तो इसको भी सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया, ठीक है ना। It can be said that national authority has failed to perform its statutory duty cast under section 12 and therefore a writ of the mandamus, ये writ of mandamus issued to the national authority to recommend appropriate guidelines for ex gratia assistance, ठीक है। तो अब आप ये जो है ना कभी मैंडमस, अभी हम लोग फिर से वापस पढ़ेंगे, आगाज 2.0 में पढ़ेंगे, हम लोग बात करेंगे, ठीक है ना। तो जो हम आगाज में बात करने वाले हैं, आगाज 2.0 में यहाँ जो हम लोग बात करेंगे, तो यहाँ आपको हम बताएंगे कि national authority to recommend appropriate guidelines for ex gratia assistance के बारे में। तो ये कहा गया कि भैया आपने काम नहीं किया, या स्टैचुरी आपकी ड्यूटी है, स्टैचुरी ड्यूटी है, क्योंकि लॉ एज पर the law आपको ये करना चाहिए था, आप फेल हुए हैं जिससे लोगों के फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो रहा है, तो आपको ये काम करना पड़ेगा। तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, एक रिट जारी किया, टू बी इशूड किया जाना चाहिए। So a writ of the mandamus is to be issued to the national authority to recommend appropriate, recommend appropriate guidelines for ex gratia assistance, ठीक है। तो इसको आप वहां पर ऐड कर सकते हैं। मैंडमस क्या होता है, लिटरल मीनिंग मैंडमस का मतलब होता है कमांड, जो इसका बात बोले परमादेश, परमादेश, तो मैंडमस का जो मतलब होगा दैट इज कॉल्ड कमांड। ये है दिस प्रेरोगेटिव, जो remedy of mandamus is used for enforcing performance of public duties, ठीक है ना। ये क्यों इन्फोर्स किया जाता है, for enforcing the performance of public duties by public authorities of all kinds, ठीक है ना। अगर कोई भी पब्लिक ड्यूटी है, कोई पब्लिक अथॉरिटी है, उसको करने में वो चूकता है, अगर वो नहीं कर पाता है, तो मैंडमस can be जारी in all the cases, in all the cases, ठीक है ना, just to ensure what, public duty by public authority. तो रिट ऑफ जो मैंडमस है demand some activity on part of the person और body whom it is address, ठीक है ना। तो रिट ऑफ जो मैंडमस है ये डिमांड किया जाता है some activity on part of the person और body to whom it is address, जिसे किया जा रहा है। The demand is to perform a public or quasi-public duty which the body or person has refused to perform and the performance of which cannot be enforced by any other legal remedy, cannot be enforced by any other remedy, ठीक है। To perform a public or quasi-public, quasi का मतलब semi, half, ठीक है। तो public or quasi-public duty which the body or person have refused to refuse, जैसे कि यहाँ पर सरकार ने, नदमा ने refuse किया, तो to perform and performance of which cannot be enforced by any other legal remedy, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे देखा, इसके बारे में हमने प्रावधान कर दिया, ठीक है।
ऑब्जेक्ट ऑफ द मैंडमस है is to prevent disorder emanating from failure of the justice, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट है हमारे पास मैंडमस का is to prevent disorder emanating from failure, ठीक है। अच्छा, आप लोग बता दूं कि रात में आज 10 बजे भी आपकी क्लास होगी। रात में 10 बजे जो आप पे अपनी क्लास हो रही है स्पेक्ट्रम सीरीज, वहां पे हम लोग बात करेंगे। स्पेक्ट्रम में यूनिट 6 बात हो रही है, यूनिट 6 पे हम लोग बात कर रहे हैं, हम लोग आराम आराम से करेंगे जो लोग 2022 और 23 के लिए चल रहे हैं, ठीक है ना। सो 2022 और 23 वाले लोग, ठीक। सो सभी लोग समझ पा रहे हैं ये। चलिए, एंड 4 बजे शाम को आपकी पॉलिटी वाली क्लास भी होगी। तो जो object of mandamus is to prevent disorder emanating from the failure of justice and is required to be granted in all cases where law has established no specific remedy. Writ of the mandamus is also available against the inferior courts, that is called subordinate court, and other judicial bodies, other judicial bodies when they have refused to exercise their jurisdiction and thus resulting in non-performing of legal duty, ठीक है ना। तो यहाँ भी कभी जो जुडिशियल बॉडीज हैं, जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं, वहां भी अगर आपके पास अगर कोई इशू अगर आ रहा है, अगर वो अपना लीगल ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके लिए भी इंफीरियर कोर्ट्स के लिए भी, दैट इज कॉल्ड आपके पास क्या है सबॉर्डिनेट कोर्ट्स, उनके लिए भी क्या किया जाता है, मैंडमस को जारी किया जा सकता है। मैंडमस को कैन बी इशूड, ठीक है। मेरी बातें सभी लोग समझ पा रहे हैं ये, दैट कुड बी डन, ठीक, resulting in the non performance of the legal duty. अब आइए, mandamus will however not be granted against the following persons. Mandamus के बारे में थोड़ा सा जान लें, किसके किसके विरुद्ध मैंडमस जारी नहीं किया जा सकता है, किसके लिए जारी नहीं किया जाता है, इसके बारे में भी बात कर लें, ठीक है। So mandamus will however not be granted against the following person. किसके लिए नहीं जारी किया जा सकता है? प्रेसिडेंट के लिए, गवर्नर के लिए, for the exercise and performance of the powers and duties of his office or any act done or purporting, uh, purporting, uh, purporting to be done by him in exercise and performance of those powers and the duties. तो प्रेसिडेंट और गवर्नर के विरुद्ध जारी नहीं किया जाएगा। Mandamus also does not lie against a private person, ठीक है ना, ये not lie against private person or a body, whether incorporated or not, not except where the state is in collision with such private party. अगर यहां पर स्टेट का कोई स्टेक है, स्टेट का कोई स्टेक है तब तो जारी किया जाएगा। अगर स्टेट का कोई कॉलिजन नहीं है, कोई स्टेक नहीं है वहां पर में, तो जारी नहीं किया जाएगा। So mandamus cannot be issued against private body, private person, private body, president, governor when he is performing his powers and duties, तो उनके प्रेसिडेंट और गवर्नर के विरुद्ध भी इसको जारी नहीं किया जाएगा। So these are certain exception जो आपको याद रखना है, ठीक है। अब आइए इंडिया के कोवैक्सीन के बारे में थोड़ी सी बात कर लें हम लोग, इंडिया कोवैक्सीन, ठीक है। So what is this Covaxin, इसके बारे में बात करें अभी कि इंडिया का जो कोवैक्सीन है effectively neutralizes delta variant of Covid says US health research institute. जो अमेरिका का हेल्थ रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसने बताया कि भाई जो कोवैक्सीन हमारा है इफेक्टिवली न्यूट्रलाइज डेल्टा वेरिएंट्स, ठीक है ना, ऑफ कोविड। अभी देखिए हमारी भी बड़ी अजीब सी दास्तां है कि जब अभी कोविड वैक्सीन की बात हो रही थी, कोवैक्सीन को हम लोगों ने बहुत कम माना और हर पूरी जमाना कोविशील्ड की तरफ जा रही थी, ठीक है ना, जबकि जो हमारा कोवैक्सीन है वो कहीं ज्यादा इफेक्टिव साबित हो रहा है आ, किसको कंटेन करने में, कोविड को, चाहे कोई भी वेरिएंट क्यों ना हो, चाहे वो डेल्टा वेरिएंट हो या फिर अल्फा वेरिएंट हो, कोई भी जो है अल्फा बीटा कुछ भी वेरिएंट हो, तो ये है इसको न्यूट्रलाइज करने में सबसे ज्यादा इफेक्टिव साबित हो रहा है कोवैक्सीन।
So India's Covaxin developed by Bharat Biotech, Bharat Biotech ने किया है इन कोलैबोरेशन विद, कोलैबोरेशन में किसके, ICMR, Indian Council of Medical Research. तो इंडिया का जो कोवैक्सीन है ये डेवलप किया गया किसके द्वारा, आपके किसके माध्यम से, भारत बायोटेक के माध्यम से, ठीक है ना, भारत में बायोटेक के माध्यम से, and in collaboration with the ICMR, ठीक है ना। और ये इफेक्टिवली न्यूट्रलाइज कर रहा है alpha and delta variants both, ठीक है ना, effectively neutralizes, neutralizes effectively alpha and जो डेल्टा वेरिएंट्स हैं of the corona virus, the US National Institute of Health Service said that, ठीक है। ये आपके पास एक news है। इन डेप्थ बात करें तो ये क्या होता है कि जो कोवैक्सीन है, कोवैक्सीन जो हमारा है ये डिसेबल्ड है, comprise a disabled form of SARS CoV two that cannot replicate but still stimulates the immune system to, to make uh, antibodies against the virus. तो ये जो है डिसेबल करता है फॉर्म ऑफ जो सार्स कोविड टू है that cannot be replicated, cannot replicate, can replicate, क्योंकि देखिए इन्फेक्शन कैसे होता है कि एक बार अगर वायरस का इन्फेक्शन अगर आ गया तो ये स्टार्ट रेप्लिकेटिंग, रेप्लिकेट करना शुरू करता है। लेकिन अगर आप कोवैक्सीन ले रहे हैं तो ये क्या कहता है, डिसेबल कर देगा सार्स कोविड टू को उनको रेप्लिकेट करने से। क्योंकि मैंने आपको बताया होगा कि जब आपको बताया था मैंने एक बार, तो मुझे याद है कि पूरी दुनिया ये कह रही थी कि कोविशील्ड लगाना, तो हमने भी आपको कहा था कोविशील्ड बेटर। लेकिन अभी क्या होता है कि इसमें जो हमारा कोवैक्सीन है इसमें रियल वायरस को क्या किया गया, उसको बिल्कुल हैंडीकैप कर दिया गया, ठीक है ना। और रियल वायरस को आपकी बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है, इंजेक्ट किया जाता है, that is in the Covaxin. Covishield में ऐसा नहीं है, कोविशील्ड में ऐसा नहीं है। तो कोवैक्सीन को थोड़ा सा असर करने में टाइम लगता है। दूसरा इसके पास क्या है कि इसका जो बूस्टर डोज भी है वो कम समय में लगता है, विद इन वन मंथ लग जाता है, ठीक है, जबकि कोविशील्ड में नाइंटी डेज का लगभग आपके पास समय होता है, ठीक है। इतनी बात सब लोग समझ गए। सो ये डिसेबल करेगा form of SARS CoV two that cannot replicate, तो इसको रेप्लिकेट करने से रोकेगा। और आप जानते हैं कि जो इन्फेक्शन है वो रेप्लिकेशन के कारण ही ज्यादा आपका ग्रो करता चला जा रहा है, रेप्लिकेशन के कारण, ठीक है, ठीक है, इतनी बातें सब लोग समझ गए। So but still stimulates the immune system to make antibodies. देखिए मैंने आप लोगों को एक टेलीग्राम ग्रुप बता रखा है, इस टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग जुड़ सकते हैं पॉलिटी गुरु का, वहां पे आपको सारा पीडीएफ मिल जाता है, या मेरे पर्सनल ग्रुप में आ जाइए या ऑफिशियल ग्रुप है पॉलिटी गुरु का, वहां पे जुड़ जाइए, वहां पे आपको ये सारी चीजें देखने को मिलती है, ठीक है ना। आप उस पॉलिटी ग्रुप में जुड़ सकते हैं, ज्वाइन कर लीजिए उसको, आपको मिल जाएगा पीडीएफ, उसको मिल जाएगा। इसके ऊपर कई ई बुक्स वगैरह भी मैंने जारी कर रखे हैं, वो भी आप लोगों को वहां मिल जाएगा, आप सर्च कर लीजिएगा, मिल जाएगा आपको वहां पे। और थोड़ी देर में आधे घंटे के अंदर जैसे क्लास खत्म होती है तो आपका इसका जो है विद इन हाफ एन आवर आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगा, ठीक है। बाकी जितने भी सीरियस स्टूडेंट्स हैं they can get in touch to me. WhatsApp group कल भी मैंने आपसे बताया था, ठीक है ना, तो आप मुझे कर सकते हैं four times nine eight six zero two zero six पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, four times nine eight six zero two zero six. जिनको नहीं मिला है आप मुझे बता दीजिए PDF, I will give you the link, ठीक है ना। So four times nine eight six zero two zero six. So Covaxin comprises a disabled form of SARS-CoV-2, cannot replicate but still stimulates the immune system to make antibodies against the virus, against the virus. Published results from a phase 2 trial of the vaccine. आप जानते हैं कि हमारा पूरा कोवैक्सीन का पूरा ह्यूमन ट्रायल भी नहीं हो पाया था, ठीक है। Published results from a phase 2 trial of the vaccine indicate that it is safe and well tolerated, NIH said, US का जो है Adding that safety data from a phase 3 trial of Covaxin will become available later this year. और इसका जो है फेज 3 का भी ट्रायल हो जाएगा जो इस साल के अंत तक आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है ना। सो इतनी बातें सब लोग समझ गए, ठीक है। So meanwhile, unpublished interim results from the phase 3 trial indicate that vaccine has 78% efficacy against the symptomatic disease, 100% efficacy against COVID-19, including hospitalization, and 70% efficacy against asymptomatic infection with SARS-CoV-2, the virus that causes COVID-19, it said. ठीक है, तो ये आपको बताया गया है कि ओवरऑल जो है ट्रायल फेज का 28% है ये। अब थोड़े कुछ news हैं, ये आप स्निपेट्स में मैंने आपके लिए डाल दिया है, इसको भी आप लोग देख लीजिए, दैट इज अगेन इंपॉर्टेंट। आज जो है डॉक्टर्स डे है, 1 जुलाई डॉक्टर्स डे। आज क्या है, 1 जुलाई को डॉक्टर्स डे होता है, दैट इज जुलाई 1 डॉक्टर्स डे होता है, ठीक है। अब ये जो डॉक्टर्स डे है ये इन द ऑनर ऑफ, ये हम लोग ऑब्जर्व करते हैं in the doctor and former West Bengal chief minister Bidhan Chandra Roy. Bidhan Chandra Roy ये बिहार, ये वेस्ट बंगाल के सीएम भी रहे हुए हैं and he was a doctor as well, ठीक है ना। तो उनकी याद में आज जो है 1 जुलाई को डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। इस छोटे से पीस ऑफ इंफॉर्मेशन को भी रख लीजिएगा, that was a small piece of information, इसको भी प्लीज प्लीज ध्यान में रखिए, ये सारी चीजें आपके पास हो जाएगी, ठीक है ना। इतनी बातें सभी लोग समझ पा रहे हैं ये, ठीक है। चलिए, सो, मेरी भी एक दो दिन से थोड़ा, थोड़ा स्टमक मेरा सब प्रॉब्लम चल रहा है, मेरे पेट में भी थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, तो इसलिए मैं थोड़ी क्लासेस थोड़ा रुक के ले रहा हूँ क्योंकि खड़े होकर बोलने में थोड़ी परेशानी हो रही है। अभी भी स्टमक पेन हो रहा है, बट स्टिल आपके इंटरेस्ट में मैं क्लास ले ही रहा हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे ही थोड़ी सी चीज ठीक होती है, क्योंकि पोस्ट कोविड ये सब थोड़ा सा सिम्टम, सिम्टम थोड़ा सा डेवलप कर गया है, थोड़ा सा प्रॉब्लम का अभी कोविड में था काफी लंबे समय से, इसलिए थोड़ी सी क्लास थोड़ी सी ये रही है, थोड़ा सा अभी एक्टिविटी भी कम है इसीलिए, क्योंकि थोड़ा सा अभी वीक फील कर रहा हूँ, ठीक है। सो, फिर से भी सब कुछ शुरू करते हैं, ठीक से आराम आराम से करेंगे, धीरे धीरे करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आराम आराम से करते चलेंगे। सो, ये आपके पास रहा, ये it's all about your current affairs. ये पीडीएफ आपको आधे घंटे में मिल जाएगा, ठीक है। कुछ चीज़ों को मैं बता दूं कि आप लोग जितने भी कोविड प्रोटोकॉल फॉलो करते रहिए, खाते पीते रहिए, मस्त रहिए। अभी आप में से लाइव क्लासेस अगर ज्वाइन करना चाहते हैं प्लस का, तो ये आपके पास कोड है पवन टेन का। Live classes, structure courses, weekly test, unlimited access होगा। इसका आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस दिया जाता है, टेस्ट एनालिसिस दिया जाता है, expert guidelines, study material and study planner दिया जाता है, ठीक है ना। अगर मेरा कोड यूज करेंगे तो I will be your guide, I will be guiding you, ठीक है ना। ये दैट्स माय मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। ये बात होगी। अगर कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट दिखता है तो you can complain of it, ठीक है। इसके अलावा अभी आप देखेंगे कि अभी आपके पास अगर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ये आपके पास क्या है, महा सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है, वैलिड टिल मेंस 2022 है, वैलिड टिल मेंस 2023 है, अगर एक साल का प्लान लेते हैं रेस्पेक्टिवली और 2 साल का प्लान लेते हैं तो, ठीक है। इसके अलावा आपके पास 35% का डिस्काउंट अभी भी चल रहा है, ये ऑफर चल रहा है, आप ले सकते हैं। सब्सक्राइब नाउ, ये सारी चीजें आपके पास अवेलेबल। यूज दिस कोड पवन टेन, ठीक है ना। ये जो कोड है दैट इज कॉल्ड पवन टेन का, इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है।
इसके अलावा देखेंगे जीएस में प्लस सब्सक्रिप्शन है, आप जीएस के लिए केवल लेना चाहें केवल जीएस ले सकते हैं, आइकॉनिक ले सकते हैं, प्लस ले सकते हैं। प्लस में मान लीजिए एक साल का फी है उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये, पवन टेन का कोड अप्लाई करेंगे ये चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का होगा। आइकॉनिक में जाएंगे चौहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये का एक साल का, पवन टेन का कोड अप्लाई करेंगे तो एक साल में ये सड़सठ हज़ार पचास रुपये का आपका हो जाएगा आइकॉनिक में, ठीक है। इतनी बात सभी लोग समझ पा रहे हैं और मेरे गाइडेंस में रहेंगे। अगर केवल आप ऑप्शन लेना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए तीन साल का, ये एक साल का किसी का भी ले रहे हैं, तो पचास हज़ार का है, ये चालीस हज़ार का है, ये सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का है। आप यहाँ भी मेरा कोड अप्लाई करें, आपको ये टेन परसेंट डिस्काउंट का पैंतालीस हज़ार, छत्तीस हज़ार या चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये में टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद आपको ये मिल जाएगा, ठीक है सर्स एंड मैम्स। इतनी बात सभी लोग समझ गए। फ्री टेस्ट सीरीज यहाँ चलती रहती है, पाथ फाइंडर थ्री पॉइंट ओ है, राइज सिक्स पॉइंट ओ है, वर्ल्ड अफेयर्स थ्री पॉइंट ओ है। यूज this code Pawan ten, आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं, ले सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिनको लगता है कि मुझे प्लस पे आना है बट I cannot afford, तो आप ये कोशिश करें कि Unacademy का कॉम्बैट ज्वाइन करें यूजिंग my code. ये मेरा कोड है पवन टेन का, अनलॉक कोड है, इसी वीडियो के नीचे लिंक दिया गया होगा। हर एक संडे को टेस्ट होता है, अगर यहाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड आते हैं तो शायद आपको हंड्रेड परसेंट आपको स्कॉलरशिप मिल जाए। तो यूज this code Pawan ten का कोड अप्लाई करें, पवन टेन का कोड अप्लाई करके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। किसको ज्वाइन कर सकते हैं? Unacademy के कॉम्बैट को, जो कि हर एक संडे को होता है, ग्यारह बजे होगा, तो don't miss it. साठ क्वेश्चन होंगे, साठ मिनट में होगा, फ्री लाइव टेस्ट होता है, ऑन एंड्रॉइड पे होता है, स्कॉलरशिप है, ऑन इंग्लिश हिंदी दोनों में होता है। तो आप ये कोशिश करें कि इसी वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है, इस लिंक के माध्यम से आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन कर लीजिएगा सर, ठीक है। ज्वाइन करते हुए आप इसे ज्वाइन कर लेंगे तो आपको हो सकता है फर्स्ट सेकंड थर्ड आ जाए तो आपको पैसा पे ना करना पड़े प्लस के लिए। तो जो लोग कॉम जो भी पढ़ना चाहते हैं प्लस पे आकर के, जो पढ़ना चाहते हैं जेन्युइनली मेरे से पढ़ना चाहते हैं, ठीक है ना, गवर्नेंस की कोर्सेस हैं, इसके बाद अभी पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया है, इंटरनेशनल रिलेशंस, पॉलिटिक्स, सारी चीजें जितनी भी चीजें आपने करी हैं यहाँ पे यूट्यूब पे करेंगे या बाहर भी करेंगे या किया होगा आपने, आपको एक ऑसम फीलिंग आने वाली है। जो लोग गवर्नेंस मेरे साथ पढ़ाई करना शुरू किए हैं, कल से नया बैच शुरू हुआ है, अगर आप उसको ज्वाइन करेंगे तो मैं आपको बताऊं that is a one stop solution, आपको फिर दोबारा कभी गवर्नेंस पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, it it I can assure. तो इतनी बातें हो गई, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जिनको लगता है कि मैं नहीं अफोर्ड कर सकता, Unacademy का कॉम्बैट ज्वाइन करें और स्कॉलरशिप लीजिए, तो शायद कम फीस देनी पड़ जाए या कम कुछ हो जाए, and you can avail it, ठीक है। सो ये रहा मेरा पॉलिटी गुरु का चैनल है, इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिए। पॉलिटी गुरु का चैनल है, यही पॉलिटी गुरु चैनल है, यहीं पे आपको टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा जहां पे मैं अभी पोस्ट कर दूंगा सारी चीजों को, ठीक है। शाम के चार बजे मेरी पॉलिटी की क्लास होगी, आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इंडिया काउंसिल एक्ट नाइनटीन नाइनटीन और नाइनटीन थर्टी फाइव हम लोग बात करेंगे और आगे भी मूव करने वाले हैं, ठीक है ना। सो इंडिया काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस, इतनी बातें हो गई हमारी। सो वे डिड इट, ठीक है। So use this code Pawan ten, right sir and ma'ams. चलिए आगे आ जाइए। सो इसके साथ ही हमारा ये काम खत्म होता है। मिलते हैं फिर अगले क्लास में शाम के चार बजे, रात के दस बजे स्पेक्ट्रम वर्ल्ड मॉडर्न हिस्ट्री हम लोग बात करेंगे Unacademy के ऐप पे। इसका भी लिंक मैं आपको शेयर कर दूंगा ग्रुप पे दोपहर तक, ठीक है ना। तो सभी लोग तैयार रहिएगा मेंटली। दस बजे हम लोग बात करेंगे आपके मॉडर्न हिस्ट्री में स्पेक्ट्रम सीरीज पे, यूनिट नंबर सिक्स पे हमारी बात हो रही है। यहां से हम लोग आज आगे प्रोसीड करेंगे। चार बजे शाम को पॉलिटी होगी, रात के नौ बजे हमारा एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी होगा, ठीक है। Bye bye, take care everyone, with lots of love and blessings.